हेलो दोस्तों, नमस्कार। दोस्तों देख सकते हो ये अली बीस अट्ठाईस का कार्ड है दोस्तों। इसमें दोस्तों लाइट नहीं आ रहा है इस बॉक्स में, तो कैसे इसको रिपेयरिंग कर सकते हो। जी हाँ दोस्तों, और ये है पावर सप्लाई, आपको दिख रहा है ये है पावर सप्लाई। और यहाँ पे दोस्तों आपको यहाँ पे फ्यूज देखने को मिल जाता है, तो फ्यूज वाला जो सॉकेट है ये टूट गया है, तो ये बंद नहीं होता है। और दोस्तों कैसे ये रिपेयरिंग होता है आज मैं आपको बतलाऊंगा दोस्तों, तो वीडियो पे बने रहे दोस्तों। और ये देख सकते हैं ये है माइक्रोमैक्स कंपनी का है ये, जो कि एम पी जी टू रिसीवर है। और यहाँ पे M P G two receiver लिखा हुआ है, देख सकते हो। तो दोस्तों सबसे पहले आपको क्या करना है, एक प्लग जो मल्टीमीटर का है बीस रेंज पे कर लेना है, जो कि ट्वेंटी रेंज बीस रेंज पे कर लेना है। और एक प्लग को ये ग्राउंड में डाल देना है और दूसरे को यहाँ पे चेक करना है। ये कैपेसिटर जो है ना इसके बगल में यहाँ पे 3.3 वोल्ट आना चाहिए, तीन वोल्ट से कम मिलेगा दोस्तों, 3.3 वोल्ट यहाँ पे चेक करोगे ना मल्टीमीटर से तो वोल्टेज आना चाहिए। तीन पॉइंट से तीन मतलब तीन पॉइंट से कम मिलेगा तो दोस्तों आपका जो प्रॉब्लम है weak signal no signal problem आने लग जाता है। जी हाँ दोस्तों, छतरी भी सही है सिग्नल, लेकिन फिर भी आपका वीक सिग्नल नो सिग्नल आने लग जाता है, इसी कारण होता है। ये जो आपको दिख रहा है ना ये ब्लू वाला तार, देखिए दोस्तों ये वाला इसी कारण होता है, ये वाला तार के कारण देख सकते हो। मैं आपको जूम करके भी दिखला देता हूँ। देखिए यहाँ पे ये वाला, ये वाला तार यहाँ पे चेक कीजिए, 3.3 वोल्ट आना चाहिए। 3.3 वोल्ट आ जाएगा तो आपका जो प्रॉब्लम है ये सॉल्व हो जाएगा। और इसी कारण दोस्तों आपका सेटअप बॉक्स में लाइट नहीं आता है। यहाँ पे 3.3 वोल्ट आ रहा है तो इसका मतलब समझिए कि मेरा जो पावर सप्लाई है ये सही है। और दोस्तों ये कार्ड भी ख़राब हो जाती है, तो यही चेक करने का आसान तरीका है। यहाँ पे 3.3 वोल्ट पे चेक कीजिए और समझिए कि हाँ ये पावर सप्लाई सही है और ये मदरबोर्ड ख़राब है। तो दोस्तों यही थी दोनों में पहचान करने की सुविधा दोस्तों कि कौन सा मेरा ख़राब है, पावर सप्लाई ख़राब है या वीडियो कार्ड। तो सबसे पहले इस वोल्ट पे चेक कीजिए, 3.3 वोल्ट आना चाहिए, आ रहा है तो सही है, वीडियो कार्ड ख़राब है, और नहीं आ रहा है यहाँ पे तो ये पावर सप्लाई ख़राब है। दोस्तों सबसे पहले यही चेक कीजिए यहाँ पे 3.3 वोल्ट। तो दोस्तों ये थी छोटी सी जानकारी है। जानकारी कैसी लगी, अच्छी लगी तो लाइक शेयर, चैनल को सब्सक्राइब करें, अपने दोस्तों के पास शेयर करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार दोस्तों।